नमस्कार, मैं Ashish Rathore आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूं। आम आदमी पार्टी की अभी जो स्थिति है, जो हालात है, वो और जितनी तमाम पार्टी है इस भारत देश में उससे कहीं ज्यादा, बहुत ज्यादा खराब है। रीजन ये है कि आम आदमी पार्टी के सबसे पहले तो बड़े नेता तिहाड़ जेल के सलाखों के पीछे और उसके बाद आम आदमी पार्टी का मेन मुखिया तिहाड़ जेल में बंद। ऐसे हालात में अगर एक दो मंत्री बाहर आ भी जाते हैं तो उसके बाद आना जाना लगा हुआ है। अभी एक बड़े मंत्री की जिस तरीके से जमानत हुई मनीष सिसोदिया की, उसके बाद से अटकलें ये लगाई गई कि ये तो आ गया, लेकिन इसके बाद अभी बहुत सारे अंदर जाने वाले हैं। सुबह सुबह ही दोस्तों एक बड़ी खबर आती है और इंफोर्समेंट डायरेक्टोरेट का इतना बड़ा एक्शन जिससे पूरी आम आदमी पार्टी जो है वो सन्नाटे से पसर जाती है। बताएंगे आपको इस वीडियो में कि arvind kejriwaal के विज्ञापन मामले में संतानवे करोड़ रुपए के घोटाले को लेकर के क्या बड़ी अपडेट है। आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwaal के सबसे करीबी खास चेला की गिरफ्तारी इंफोर्समेंट डायरेक्टोरेट के द्वारा की गई है और वो आम आदमी पार्टी का कौन बड़ा पार्षद है जिसका अपहरण हो चुका है। इन्हीं तमाम चीजों पे बात करेंगे इस वीडियो में, लेकिन इससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि अंत तक देखेंगे तभी आपको जाकर के पूरा विषय समझ में आएगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आम आदमी पार्टी के संयोजक जो कि तिहाड़ जेल में बंद हैं और हालात इतने खराब है, इतनी स्थिति खराब है, दूसरी कि ये कि जमानत पाने के लिए एड़ी चोटी एक किए हुए हैं और बड़े से बड़े वकील पूरी साठ गांठ लगाए हुए हैं और चक्करें लगा रहे हैं कोर्ट के ताकि जमानत मिल सके, लेकिन जमानत नहीं मिल रही है और घोटाले पे घोटाले के सारे सबूत मिल रहे हैं और बड़ी-बड़ी घटनाएं सामने आ रही है। एक बड़ा घोटाला सामने आ गया है दोस्तों कि arvind kejriwaal घोटाले मामले में विज्ञापन देने में संतानवे करोड़ रुपए का घोटाला कर दिया है। ये बड़ी खबर दोस्तों बीजेपी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया है और इस ट्वीट में आप देख सकते हैं कि इसमें क्लियर ये बात लिखी हुई है कि संतानवे करोड़ रुपए का घोटाला किया है arvind kejriwaal ने विज्ञापन देने में। अब आप खुद बताइए, जो पार्टी सरकार में है और वो संतानवे करोड़ रुपए का सिर्फ घोटाला कर ले रही है विज्ञापन देने में, तो जब सत्ता में बैठी हुई है तो ये कैसे मान लिया न जाए कि आम आदमी पार्टी के संयोजक ने शराब नीति बना करके घोटाला नहीं किया होगा।
बड़े मात्रा में घोटाला हुए हैं, ये तो जगजाहिर हो रहा है। विज्ञापन जो देने में संतानवे करोड़ रुपए का घोटाला कर ले, वो सत्ता में बैठ करके क्या क्या ना कर ले। अब आप ये भी देख सकते हैं स्क्रीन पे कि दिल्ली को लंदन बनाने की ख्वाहिश और उम्मीदें दिखा रहे थे दिल्ली में, जनता को ये बता रहे थे कि दिल्ली को लंदन बना करके रख दूंगा, लेकिन दिल्ली की आप ये हालत देख लीजिए कि अभी ये एक सैंपल मैं आपको दिखा रहा हूं, लेकिन कचरे से जिस तरीके का हालात अभी दिल्ली में है, सड़कों पे कचरे, चारों तरफ कचरे, सारी फोटो अगर इकट्ठा करने लगूं तो आप देख नहीं पाएंगे। तो इतनी ज्यादा कचरा और इससे बीमारी, इससे दिल्ली की जनता त्राही त्राही कर रही है। और सबसे बड़ी बात कि जन आक्रोश हो रहा है। आप ये फोटो देख सकते हैं और इस जन आक्रोश में ये मांग उठ रही है कि आम आदमी पार्टी के संयोजक जो कि तिहाड़ जेल में बंद हैं, उनको सस्पेंड किया जाए, उनको इस्तीफा देना होगा। उनके पुतले को जलाया जा रहा है। रीजन साफ है, रीजन बस यही है कि जो वादा आम आदमी पार्टी के संयोजक ने किया था दिल्ली की जनता से, वो पूरा नहीं कर पा रहे हैं। और इसीलिए आम आदमी पार्टी की जनता से यह सवाल है कि जनता ये पूछ रही है कि जो आपने वादा किया था arvind kejriwaal जी, वो वादा पूरा क्यों नहीं कर पा रहे हैं आप। अब देखिए, एक और बड़ी खबर आती है आम आदमी पार्टी को लेकर के, और सुबह सुबह ही इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट हालांकि जब भी एक्शन लेती है तो वो सुबह सुबह ही लेती है, और सुबह सुबह ही आठ पंद्रह में इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट पहुंचती है ओखला से विधायक आम आदमी पार्टी के विधायक अमानतुल्लाह खान के घर। हालांकि अमानतुल्लाह खान जो हैं वो अपनी सास के यहां पे हैं, ससुराल में हैं। तो ससुराल में जब थे वहां तो पहले ही इनको नोटिफाई कर दिया गया था कि आपसे सवाल जवाब करने हैं, पूछताछ करनी है और आप तैयार रहिएगा। वक्फ बोर्ड घोटाले का मामला है, उसमें फर्जी तरीके से नौकरी दी, पैसे लिया, जमीन बेच दिया, सरकारी जमीन तक बेच दी। और आप सोच लीजिए कि वक्फ बोर्ड का मामला पिछले साल से उठ रहा है और इनसे अप्रैल में बारह घंटे की पूछताछ भी हुई है। आम आदमी पार्टी के काफी ज्यादा करीबी हैं और आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwaal के काफी ज्यादा खास हैं। इनके साथ हमेशा इनकी फोटो वायरल होते रहती है। तो मौलवी जी ने ही, मौलवी लोगों ने ही अमानतुल्लाह खान के खिलाफ जो है वो एफआईआर दर्ज कर दिया, एक्शन की मांग कर दी, कार्रवाई की मांग कर दी। जब मामले की जांच हुई तो वक्फ बोर्ड में जॉब देने के मामले में घुसखोरी हुई है, सरकारी जमीन को बेचा गया, सरकारी जमीन को भाड़े पर दिया गया, तो पूरी इलीगल काम हुई। जब इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट आठ पंद्रह में जब इनको पहले पहुंचती है और कहती है भाई हम आपसे सवाल जवाब करेंगे, तो ये सवाल जवाब तो छोड़ दीजिए, गेट लगा करके अंदर बैठ गए।
और कह रहे हैं कि आप सवाल जवाब नहीं करेंगे, आप मुझे गिरफ्तार करने आए। मतलब इतना कंफर्म अमानतुल्लाह खान को कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट मुझे गिरफ्तार करेगी। ये अमानतुल्लाह खान ये कह रहा था कि आप मुझे गिरफ्तार तो करेंगे ही, लेकिन आप क्या खोज करेंगे? हमारे तीन रूम हैं और इस तीन रूम में आप क्या खोज ढूंढेंगे, हमसे क्या सवाल का जवाब चाहिए आपको? कह रहे हैं कि हमें खाने के लिए पैसे नहीं है। वो भ्रष्टाचार नेता जो भ्रष्टाचार के गोद में सोया हुआ है और वो ये कह रहा है कि हमारे पास खाने के लिए पैसा नहीं है, ये मानने की बात है क्या? तो पूरी तरीके से सुबह से ही सोशल मीडिया पे अमानतुल्लाह खान को लेकर के अरेस्ट की मांग उठ रही थी पिछले कुछ दिनों से। तो यहां पर देखिए, अमानतुल्लाह खान तुरंत ट्वीट करते हैं। मुझे यह समझ में नहीं आता है कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट जब भी आम आदमी पार्टी के नेता के घर पहुंचते हैं तो ये लोग भगत सिंह क्यों बन जाते हैं? और सबसे बड़ी बात यह कि ये लोग ट्वीट पे ट्वीट करने कैसे लगते हैं, उस वक्त वीडियो बनाने लगते हैं और वीडियो बना करके सिंपैथी कार्ड भी खेलने लगते हैं। अब यहां पे अमानतुल्लाह खान ने ट्वीट करके तुरंत बता दिया कि मुझे गिरफ्तार करने आई है इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट। मतलब ये पूरी तरीके से कंफर्म थे कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अब ये बात सबसे सोचनीय है, जरा सोचनीय मुद्दा, आप खुद सोचिए कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट खुद कह रही है कि भाई हम आपसे सवाल पूछेंगे, सवाल पूछ करके चले जाएंगे, लेकिन इनको तो भारत माता की जय करना था और भारत माता की जय नहीं करेंगे तो भगत सिंह का टैग नहीं लगेगा। भगत सिंह की एक गुण हो ना हो, लेकिन ये लोग हमेशा से यही कहते हैं भारत माता की जय। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट अब नहीं भी गिरफ्तार करने आई थी तो अब मूड बना ले कि इसको दबोच करके ही ले जाऊंगा। एजेंसी जो है वो एक्टिव हो जाती है और उसके बाद पैरामिलिट्री फोर्स को बुलाया जाता है, सीआरपीएफ को बुलाया जाता है, पूरी टीम आती है। उसके बाद फिर कहा जाता है कि अमानतुल्लाह खान चुपचाप बाहर आ जाओ, चुपचाप सरेंडर कर दो और चलो। मतलब कि पूरी बेइज्जती होने के बाद जब पूरी तरीके से इनके साथ सख्त एक्शन होता है, सख्त कार्रवाई होती है, तब जाकर के ये खुद को पुलिस के हवाले करते हैं। और सबसे बड़ी बात यह कि अमानतुल्लाह खान जो हैं वो एजेंसी को कह रहे हैं कठपुतली, ये कह रहे हैं तानाशाह। किसे तानाशाह कह रहे हैं? नरेंद्र मोदी जी को। गलती करे आप, भ्रष्टाचार करे आप और तानाशाह हो जाए नरेंद्र मोदी जी। जब भ्रष्टता की गोद में सोते हैं तो उस वक्त तो तानाशाह की याद नहीं आती है, उस वक्त तो लगता है कि हमको arvind kejriwaal की सरकार बचा लेगी क्योंकि सत्ता में है ये।
और कठपुतली आप जो विधायक जितनी मेहनत करके आप नहीं बने होंगे, इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट उतनी एग्जाम क्रैक करके वहां तक पहुंची है और उस एजेंसी को, उस एजेंसी का ऑफिसर को कठपुतली कहना और सरकार के इशारे पे नाचने वाला कहना, और संजय राउत जैसे नेता तो बीजेपी का कुत्ता तक कह दिया, तो ऐसे लोगों से क्या मुंह लड़ाना। अब देखिए यहां पर संजय सिंह साफ तौर पे यह स्टेटमेंट दे रहे हैं, हालांकि इनके स्टेटमेंट को कोई सीरियसली लेता नहीं है, हल्के में ही लेता है। ये कह रहे हैं कि कोई सबूत नहीं है, ये मोदी की तानाशाही और गुंडागर्दी है। अब मुझे बताइए कि आज तक शराब घोटाले मामले में इतने सारे सबूत इकट्ठा किए इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने और सारे सबूत पे न्यायिक मोहर लगा सुप्रीम कोर्ट से, हाई कोर्ट से, ट्रायल कोर्ट में, फिर भी ये यही कहते रहे कि एक रुपया नहीं मिला, फिर भी ये यही कहते रहे कि कोई सबूत नहीं मिला। तो ये एक ऐसा वाक्य है जिसको आदत डाल लेनी चाहिए आपको कि ये आम आदमी पार्टी की तरफ से सुनने को मिलेगा ही। ये मोदी की तानाशाही और गुंडागर्दी कैसे हो गई, जब पूरी करोड़ों जनता, दिल्ली की जनता जब ये आपसे मांग कर रही है कि आम आदमी पार्टी के संयोजक इस्तीफा दीजिए और दिल्ली बिना CM का नहीं चल सकता है, लेकिन आप इस्तीफा नहीं दे रहे हैं, तो तानाशाह कौन हुआ? आप भ्रष्टाचार के मामले में जेल में हैं, आपके ऊपर आरोप लगा हुआ है, आपको जमानत नहीं मिल रहा है, फिर भी आप इस्तीफा नहीं दे रहे हैं, तो तानाशाह कौन हुआ दोस्तों? आप जरूर बताइएगा कमेंट करके। अब एक बड़ी खबर दोस्तों यह भी आ रही है कि बीजेपी के तरफ से इन तमाम मामलों में एक बड़ा स्टेटमेंट दिया गया, एक बड़ी अच्छी बात कही गई और इस स्टेटमेंट का मैं भी समर्थन करता हूं। बीजेपी के तरफ से कहा गया कि जो आप बोया है आपने वही आप काट रहे हैं। तो देखिए, अगर आपने गेहूं की बीज बोई है तो आप सब्जी की तो बीज नहीं उगेगा, सब्जी तो नहीं उगेगा। आपने गेहूं अगर बोया है तो गेहूं ही काटेंगे ना, तो जैसा कर्म आप करेंगे वही फल आपको मिलेगा। अब दूसरी एक और बड़ी खबर आ रही है दोस्तों कि आम आदमी पार्टी के पार्षद का अपहरण, ये थोड़ा सा सुनने में अजीब लगता है, ये एक सनसनीखेज आरोप है। अब इसको लेकर के एक जो बड़ी अपडेट आई है वो जब बड़ा मैं आपको बता देता हूं कि कुछ दिन पहले पांच पार्षद बीजेपी में शामिल हुए थे, जिससे पेट में काफी ज्यादा मरोड़ शुरू हो गया था संजय सिंह का, मनीष सिसोदिया का और आम आदमी पार्टी के तमाम नेता का। तो इसमें एक आरोप लगाया गया, ये एक पब्लिसिटी स्टंट हो सकता है जिनको कोई नहीं जानता, ये सस्ती लोकप्रियता के लिए ऐसा कर सकते हैं। अब देखिए, ये आम आदमी पार्टी के पार्षद जिनका नाम रामचंद्र है, ये भी पांचों पार्षद के साथ बीजेपी में शामिल हुए थे। और देखिए, कुछ हो सकता है टर्म एंड कंडीशन रामचंद्र को पसंद नहीं आया होगा, जिस कारण से आज ये आ करके फिर से आम आदमी पार्टी में आ गए हैं और ये आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी के कुछ गुंडा लोगों ने मुझे किडनैप किया, उसके बाद कहा कि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट से गिरफ्तार करवा दूंगा, इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट की धमकी दी और फिर मुझे ले गए और कहा कि बीजेपी में शामिल हो। रामचंद्र ने जो स्टेटमेंट दिया, जो आरोप लगाया, उसको लेकर के एक भी स्टेटमेंट सही नहीं साबित हुआ, क्योंकि इन्होंने एक भी सबूत नहीं दिखाए। ये वन साइडेड स्टेटमेंट है जिसका पूरी तरीके से विरोध बीजेपी ने किया कि ये एक सनसनीखेज आरोप है, ये बैठी हुई पार्टी है, इनके पास करने के लिए कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आरोप लगाना जानते हैं, हम इसके लिए कोर्ट में जाएंगे। ये स्टेटमेंट बीजेपी ने जब से दिया तब से रामचंद्र जो हैं वो चुपचाप दबकी मार के बैठे हुए हैं, इनके पास बोलने के लिए अब शब्द नहीं है, डर के मारे हालत खराब है कि झूठ आरोप तो लगा रहा हूं लेकिन अब कोर्ट के चक्कर न लगाने पड़ जाएं। हालांकि आप क्या सोचते हैं इन तमाम मुद्दों पे अपनी विचार व्यक्त कीजिएगा और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching my video. जय हिंद, सत्यमेव जयते।